Hello and welcome friends, Tally Prime सीखने की सीरीज में मैं सुरज आपका स्वागत करता हूँ और आज की ये वीडियो है Tally Prime की Tally Prime में नया क्या है, खास क्या है, क्या सिखाने वाला हूँ आईए आपको बताता हूँ यहाँ पर Tally Prime को मैंने open किया है आप देख सकते हैं हमें बनाना है Compound Unit तो Compound Unit Tally Prime में कैसे बनाया जाए आईए समझ लेते हैं एक बार सबसे पहले Create दिख रहा है आपको Gateway of Tally के मुख्य मेन्यू पर हम है इसे हम Gateway of Tally का Main Menu कहते हैं अब यहाँ से हमें क्या करना है Create पर चले जाना है Create पर ही हमारा करसर है तो हमें सिर्फ एंटर भर प्रेस करना है यहाँ पर आएंगे तो आपको Accounting Masters दिखाई पड़ेगा इसके बाद आपको Inventory Master दिखाई पड़ेगा तो आपको आजाना है सीधा कहां Inventory Master पर Inventory Master पर आने के बाद Unit पर आजाए और यहाँ पर आपको दिखाई पड़ा है उपर Simple तो यह जो Simple है यह Simple Unit बनाने के लिए Use होता है तो आपको उपर आजाना है यहाँ पर क्लिक करना है यह जो है ना यहाँ पर आना है क्योंकि हमें क्या बनाना है Compound Unit बनाना है तो compound unit बनाने के लिए हमें क्या करना है, उपर आना पड़ेगा, तो यहां से हम क्या करते हैं, space बटन प्रेस करते हैं और आ जाते हैं उपर, यहां पर आपको दिखाई पड़ेगा compound, तो बस compound पर क्लिक कर दिजे, और यहां पर दिया हुआ है NOS, ठीक है, एक unit पहले से मैंने आई है NOS यानि numbers के नाम से, एक गते में पारले जी के 50 packet आते हैं, तो NOS यानि numbers तो हमने बना लिये हैं, लेकिन अब हमें एक और बनाना है PKS, ठीक है, packets, तो यह हमने बना लिया PKS, ठीक है, और यहां पर इसे नाम दे दिया packs, ठीक है, formal name क्या दे दिया, packs दे दिया, और interface कि ठीक है, ठीक है, तो packs हमने बना दिया, यानि देते हैं, numbers तो पहले से बनाई रखा है हमने, तो एक जो packet होता है पुरा, एक जो गत्ता होता है, उसमें कितने बिस्किट आएंगे, तो यहां पर मैं कर देता हूँ 100 packets, ठीक है, यह कर दिया हमने, और यह हो जाएगा packs, यानि क 100 packet biscuit आएंगे, तो इस तरीके से हमने एक unit बनाया है, जो कि compound unit है, तो अगर हमको voucher entry पास करनी है, और हम सिधा कहां चलते हैं, हम चलते हैं, purchase voucher में, और यहां पर एक voucher entry पास करके देखते हैं कि कैसे यह possible होगा, यह entry कैसे हम कर पाएंगे, यहां पर creditor party का laser लगा देते हैं, enterprise करते हैं, enterprise करते हैं, इन सबको accept कराते हैं, अब इनका कोई काम नहीं है, यहां पर आए, तो यहां पर हमें एक stock item बनाना होगा, parlay G, ठीक है, तो यह लिखता हूँ मैं parlay G, ओके, तो इस तरीके से यह लिख दिया, मैंने enterprise किया, यहां पर आए, यह किसके under में जाएगा, इ standard rate की बात नहीं करेंगे, हम सीधा आजाते हैं, इसको accept कराते हैं, यहां पर जैसे ही आएंगे, तो आप देखेंगे, कि यह कुछ इस style में खुल रहा है, ठीक है, इसके बारे में हमने आपको पहले ही बताया था, कि इसको solve कैसे करना है, अगर इसको item allocation को आप off करना चाहते ह है, तो जो आपके delivery note और यह सब vouchers जो आते हैं, उनको आपको off करना होगा, तो यह कहां से होता है, हमें क्या करना है, यहां से बाहर आ जाना है, और बाहर आने के बाद सीधा कहा आना है, अल्टर पे आना है, तो यह अल्टर पे आ गए हम और अल्टर पे आने के बाद क्या क कर दीजे ठीक है और बाकी कट्रोले प्रेस कर दीजे यहां पर एक और बाउचर टाइप हमारा यस है रिसिप्ट नोट बाउचर टाइप तो इसको भी नो करके और फिर रेजेक्शन इन रेजेक्शन आउट सब को आपको देखना होगा सेल्स और पर्चेस और तो यह यहां पर नो ही दिखाई पढ़ आया हमको आईए एक बार एंट्री पास करते हैं अब शायद हो गया है यह काम तो यहां से जाकर कि आप पर्चेस बाउचर में जाएंगे सप्लायर का इन्वाइस नमबर डालेंगे एंटरपेस करेंगे यहां पर आएगा क्रेडिटर पार्टिक की बात करेंगे नमबर पांच हमने पैकेट उठाए हैं और यहां पर आप दे सकते हैं रेट ठीक है एक गत्ते की पूरी रेट कितनी आ रही है तो अगर सो पैकेट्स हैं और एक पैकेट पांच रुपे का है तो आप इस तरीके से जच कर सकते हैं यहां पर आपको 4000 रुप कर सकते हैं ठीक है एंटर प्रेस किया एंटर प्रेस किया और इसको accept करा लिया तो इस तरह के से आप देखेंगे कि हमारा यह entry पूरा हो गया और यहां पर हमने जो purchase किया वो यहां पर आपको दिखाई पड़ेगा यह देख सकते हैं और यहां से अगर आप इसका शेयर कर सकते हैं थैक्यो फर वाचिंग देस वीडियो कि के सकते हैं थां प्यूls कि देखें हैं देखें आपकोर सकते हैं कि देखें ड़् लाचिंग मने और यह को आपको अज़ियो झाल झाल